हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का learn and fun की हमारी इस क्लास में। बच्चों, मेरा नाम है उज्ज्वला और मैं लेकर आ गई हूँ एक ब्रांड न्यू लेक्चर। कौन से चैप्टर का? The rise of nationalism in Europe वाले चैप्टर का। और बहुत सारी डिमांडें और रिक्वेस्टें हम लोगों के पास आई थी कि मैम अब नेक्स्ट चैप्टर ना हमको प्लीज History पढ़ा दीजिए। History हम लोगों को पढ़ना है क्योंकि history will always remain a mystery. तो बच्चों आज मैं लेकर आ गई हूँ History, ठीक है। और मैं वैसे कोई शायरी मारने वाली थी लेकिन मेरे दिमाग में आई नहीं, कोई बात नहीं। तो आज हम लोग nationalism की बात करने वाले हैं, वो भी कहां पर nationalism? यूरोप के अंदर nationalism, ठीक है। So it is gonna be a very nice chapter, a very interesting chapter, you all are gonna enjoy it. Let us begin the chapter. But बच्चों इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले जरा जान लेते हैं एक शब्द का मतलब। कौन सा शब्द है? ये शब्द है nationalism, जिसको हिंदी में बोला जाता है राष्ट्रवाद। और बच्चों राष्ट्रवाद की जब भी हम लोग बात करते हैं तो इसका ये मतलब होता है कि एक तरीके की फीलिंग है, राइट। हम सैड फील करते हैं, एंग्री फील करते हैं, हैप्पी फील करते हैं, ये जैसे सारी ये सब फीलिंग्स है ना, उसी तरीके से बच्चों अपने देश के लिए जो एक वो पेट्रियाटिक फीलिंग आती है, that feeling is nationalism. अब nationalism तीन चीजों से आता है, तीन चीजों से पनपता है। हमेशा मैं अपने बच्चों को बताती हूँ कि तीन चीजें कौन सी हैं। एक सेकेंड, अलग लेवल की कलाकृतियां यहाँ पे होने लगी हैं। बच्चों तीन चीजें जो कि nationalism की भावना को जन्म देती हैं वो है struggle, history and a collective identity. Three things that shape up the feeling of nationalism. बच्चों यहां पर देखिए स्ट्रगल की जब भी हम लोग बात करते हैं, स्ट्रगल सभी को पता है, अनन्या पांडे वाला स्ट्रगल नहीं बच्चों। अनन्या पांडे ने एक बार बोला था कि मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, लेकिन ये वो वाला स्ट्रगल नहीं है, ये असली वाला स्ट्रगल है। जब लोग साथ में एक देश को बनाने के लिए संघर्ष करते हैं, लड़ झगड़ पड़ते हैं, ये उस स्ट्रगल की बात हो रही है। History की बात है बच्चों, जैसे आप लोग इंडिया की बात करें तो इंडिया में हम सारे लोग हैं, हम सबके फोर फादर्स जो थे, जो पूर्वज थे, वो सारे लोग इन्वॉल्व थे हमारे इंडिया को आजादी दिलवाने के लिए। तो इस वजह से हम सभी इंडियंस की जो History रही है वो History भी तो सेम रही है, एक कॉमन History शेयर करते हैं हम लोग। और उसी के साथ एक कलेक्टिव आइडेंटिटी। कलेक्टिव आइडेंटिटी का मतलब होता है कि we all belong to a single country which is India. हम सब अपने आप को इंडियंस बोलते हैं, भारतीय बोलते हैं, लेकिन क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम सब अपने देश के साथ जुड़े हुए हैं, right? So that is the feeling of collective identity that we all are Indians. हम सबकी आइडेंटिटी, हम सबकी पहचान एक ही है। अगर आप लोगों ने वो मूवी देखी है चक दे इंडिया, उसमें वो पूछते हैं ना कि जब कोच होते हैं शाहरुख खान, वो पूछ रहे होते हैं अपनी टीम से कि तुम कहाँ से हो, तो कोई कहता है मैं झारखंड से हूँ, कोई कहता है मैं आ, मतलब दिल्ली से हूँ, कोई कहता है मैं पंजाब से हूँ। लेकिन वो एट द एंड क्या बोलते हैं कि तुम, एक लड़की होती है वो बोलते हैं कि आई एम फ्रॉम इंडिया, तो वो तालियां बजाते हैं उसके लिए। क्यों ऐसा करते हैं बच्चों? क्योंकि देखिए हम सबकी पहचान एक है, चाहे किसी भी स्टेट से हम लोग बिलोंग करते हो, still we are a part of a single nation, है ना, and that nation is India, यानी कि भारत। ऑल राइट, तो यहाँ तो वैसे भारत की बात नहीं हो रही है, भारत की बात हम एक अलग से चैप्टर में करेंगे जो कि होगा हमारा नेशनलिज्म इन इंडिया का चैप्टर। लेकिन फिलहाल इस चैप्टर के अंदर हम लोग यूरोप में राष्ट्रवाद की बात करने वाले हैं। बच्चों आप लोगों को लगता होगा कि सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान और हम बोल सकते हैं श्रीलंका और बांग्लादेश, यही सारी कंट्रीज थी जो मतलब दूसरे रूलर्स के रूल में रही है, जिन्होंने आजादी प्राप्त करी है, बट ऐसा नहीं है। आपको पता है यूरोप के अंदर भी जो कंट्रीज हैं उन्होंने भी एक टाइम पर लड़ाई कर कर, संघर्ष कर कर आजादी को प्राप्त करा है। उनके लिए भी आजादी को हासिल करना कोई आसान काम नहीं था। तो हम इसमें उनका स्ट्रगल देखने वाले हैं। Let us start with the chapter and what all topics are we gonna study today. आज हम बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं बच्चों। सबसे पहले हम लोग सोरूज यूटोपियन विजन की बात करेंगे, इसके बाद हम लोग collective identity amongst the French people की बात करेंगे, Napoleon Bonaparte की बात करेंगे, अरिस्टोक्रेसी की बात करेंगे, लिबरल नेशनलिज्म की बात करेंगे, न्यू कंजर्वेटिज्म और द रेवोल्यूशनरीज की बात करने वाले हैं। ऑल ऑफ दीज टॉपिक्स आज की क्लास में कवर कर देंगे। बहुत जल्दी ये चैप्टर हम समाप्त कर देंगे बच्चों। चलो जल्दी से आगे बढ़ते चलते हैं और इस इमेज को देखिए बच्चों। ये जो इमेज है इसके बारे में मैं आपको एक चीज बताती हूँ कि ये एक यूटोपियन विजन है। फ्रेडरिक सोरू द्वारा बनाई गई इस पेंटिंग के अंदर दर्शाया गया है एक यूटोपियन विजन। यूटोपियन का मतलब होता है एक आइडियलिस्टिक चीज जो कभी रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती। That is utopia, okay, an idealistic condition. अब एक आइडियलिस्टिक कंडीशन की अगर मैं बात करूं तो जैसे मैं बोलूं कि एक इंसान ऐसा हो, गुड लुकिंग भी हो, है ना, गुड लुकिंग भी हो, बहुत इंटेलिजेंट भी हो, स्मार्ट भी हो, फनी भी हो, हर चीज हो जाए उसमें, ऐसा तो हो नहीं सकता है ना। लेकिन है ना, हर चीज हमको नहीं मिल सकती है बच्चों। यहाँ पे भी वही चीज है, हर चीज नहीं मिल सकती। पर this is the idealistic situation that Frederic Sorrieu try to create in his ideal picture. Okay, so this idealistic situation or this ideal picture that he made was known as the democratic and social republics, जिसके अंदर बच्चों ये सारे के सारे लोग हैं, men and women of different ages, ये क्या कर रहे हैं, एक बड़े लंबे से क्यू में जा रहे हैं, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी को होमेज पे करते हुए, रिस्पेक्ट पे करते हुए जा रहे हैं। झंडे इन्होंने उठा रखे हैं, तो अलग अलग नेशंस के आपको झंडे यहाँ पर दिख जाएंगे। जर्मनी का झंडा, ठीक है, उसी के साथ साथ इटली का झंडा, ये सारे नेशंस, यूरोपियन नेशंस के झंडे आपको दिख जाएंगे। तो ऐसा दिखाया गया है कि जैसे जैसे नेशंस पास करते जा रहे हैं, आगे वो नेशंस हैं जिनको आजादी मिल गई थी, पीछे वो नेशंस हैं जो आजादी हासिल करने वाले हैं, और एक समय ऐसा आएगा कि सब आजादी हासिल कर लेंगे। तो that will be the utopian vision, मतलब that will be the utopian world. और ये सारे बच्चों कौन है? ये सारे भगवान हैं, मतलब जीसस क्राइस्ट है, एंजल्स हैं, और ये ऊपर से ब्लेसिंग्स दे रहे हैं अपनी, और दे आर सिंबलाइजिंग फ्रेटर्निटी, यानी कि भाईचारे को सिंबलाइज कर रहे हैं। और साथ ही में नीचे आपको कूड़ा कचरा दिख रहा है। ये कूड़ा कचरा क्या है? ये कूड़ा कचरा बच्चों एक तरीके से हम बोल सकते हैं रिमेन्स है, बची कुछ ही चीजें हैं ऑटोक्रेटिक रेजीम्स की। अब ऑटोक्रेटिक रेजीम्स क्या है? तो ऑटोक्रेटिक रेजीम्स का मतलब है जो हमारे राजा महाराजा लोग हुआ करते थे, उनकी बात की जा रही है। ऑलराइट, चलिए, तो आई होप ये बात एकदम क्लियर है। तो राजा महाराजा के अंत की बात की जा रही है, आजादी की बात की जा रही है, यूरोपियन नेशंस के, और स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी है। ऑलराइट, चलो, तो ये तो हमको बात समझ में आई है। जब हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे बच्चों हम सभी को पता है कि यूरोप के अंदर, यूरोपियन जो कॉन्टिनेंट है, one amongst the seven continents of the world there is a continent called Europe. और यूरोप के अंदर सबसे पहला देश जो आजाद हो पाया था, जिसने आजादी हासिल करी थी, that was the French nation. Alright, France को सबसे पहले आजादी मिली थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं measures and practices that could create a sense of collective identity amongst the French people. But बच्चों सिर्फ आजादी मिल जाने से ही कुछ नहीं होता है। अब आपने एक देश फॉर्म कर लिया है, लेकिन उस देश के अंदर जो लोग रह रहे हैं, आप उनके अंदर वो भावना कैसे पैदा करोगे राष्ट्रवाद की, कि सब जो है एक ही कंट्री का पार्ट है। सो दैट फीलिंग कि everyone is a part of the same country, उस फीलिंग को कैसे लेकर आया जाएगा, एक कलेक्टिव आइडेंटिटी कि we all are French citizens को कैसे उत्पन्न किया जाएगा, उसके लिए कुछ मेजर्स लिए गए। This is a very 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 important question. मैं हमेशा जो भी बच्चों को पढ़ा रही होती हूँ उनको हमेशा बताती हूँ कि चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन जो जिसके मतलब एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं वो ये वाला क्वेश्चन है। तो इसको ना अच्छे से नोट डाउन कर लेना। क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि what were the measures and practices that could create a sense of collective identity amongst the French people. Alright, चलो यहां पर बच्चों सबसे पहला आइडिया है the idea of la patrie and le citoyen. क्या मतलब है इसका? ला पेत्री का मतलब है बच्चों फादरलैंड और ले सिटियन का मतलब है citizen. So the first point is saying कि एक तरीके से बच्चों पहले क्या होता था, मैडम सर वाला कल्चर होता था फ्रांस के अंदर कि जो निचली जाति के हैं वो ऊंची जाति के लोगों को मैडम सर, मैडम, ऐसे ऐसे करके बुलाएंगे। बट उस पूरे कल्चर को हटा दिया गया और उसकी जगह सबको सिटीजन्स बना दिया फ्रांस का कि सब इक्वल हैं, ठीक है। और आप जिस धरती पे रह रहे हो, जो फ्रेंच नेशन की धरती है, सरजमी है, वो आपका, आपकी पितृभूमि है, आपका फादरलैंड है। जैसे हम बोलते हैं ना ये हमारी मातृभूमि है, वैसे उन्होंने पितृभूमि बोला, ठीक है। चलो नेक्स्ट है अ न्यू फ्रेंच फ्लैग। एक नया फ्रेंच फ्लैग बच्चों, जैसे कि आपको दिख रहा है ब्लू व्हाइट रेड कलर में। जो बच्चे फुटबॉल देखते हैं ना उनको बहुत अच्छे से पता होगा फ्रेंच फ्लैग कौन सा है। तो बच्चों ये जो फ्रेंच फ्लैग है ट्राई कलर, तीन रंग वाला, इसको चूज करा गया to be the flag of the whole country and it replaced the royal standard. एक पहले रॉयल स्टैंडर्ड हुआ करता था जो राजा का था, उसको हटाकर फ्रेंच फ्लैग लेकर आ गए एक नए नेशन को सिंबलाइज करने के लिए, ताकि नए नेशन के अंदर जो भी लोग इस फ्रेंच फ्लैग को देखें उनको उस फ्लैग को देखते ही मतलब ऐसे फीलिंग आ जाए कि हाँ yes we are a part of this nation. Third thing is estates general. Estates general को इलेक्ट करा गया, जो कि बच्चों एक बॉडी थी। कौन सी बॉडी मैम? बच्चों body of active citizens and renamed the national assembly. तो यहाँ पर, अ, एक्टिव सिटीजन्स का सभी को मतलब है, मतलब पता है। एक्टिव सिटीजन्स वो लोग होते थे फ्रेंच सोसाइटी में जिनके पास राइट टू वोट हुआ करता था। तो ये राइट टू वोट वाले लोग इलेक्ट करेंगे एस्टेट जनरल की बॉडी को, और बच्चों एस्टेट जनरल की बॉडी का नाम बदल के रख दिया गया national assembly. New hymns composed, oaths were taken and martyrs were commemorated, all in the name of the nation. नए गाने गाए गए, नए गाने बनाए गए, कंपोज किया गया। ओथ, बच्चों ओथ होती है, कस्में खाई गई। Oaths were taken and martyrs were commemorated. तो बच्चों जिन लोगों ने देश के लिए जान दी थी उनको भी कमेमोरेट किया गया, all in the name of the French nation, सब देश के नाम पर। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को बना दिया गया बच्चों। दैट मींस कि एडमिनिस्ट्रेशन अब एक सेंट्रल लेवल पर होगी पूरे देश की। पहले बट रखी थी वो एडमिनिस्ट्रेशन, बट अब उसको सेंट्रलाइज कर दिया है, जो कि सभी लोगों के लिए, जितने भी फ्रेंच नेशन के नागरिक हैं, सिटीजन्स हैं, उनके लिए कानून बनाया करेगी। नेक्स्ट है internal custom duties and dues were abolished and uniform system of weights and measures was adopted. तो बच्चों इंटरनली जो भी टैक्सेस थे अलग-अलग एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए लगा रखे थे, उनको खत्म कर दिया गया और एक uniform system of weights and measures को अडॉप्ट कर लिया गया कि यूनिफॉर्म रहेंगे, रहेगा कि आप किस तरीके से चीजों को वे करते हो, किस तरीके से मेजर करते हो, तो उसके मेजरमेंट और वेट्स वगैरह सब सेम रहेंगे पूरे नेशन के अंदर। और इंटरनल कस्टम ड्यूटीज, जो ड्यूज हैं, जो टैक्सेस आप एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पे कर रहे हो, उनको भी रिमूव कर दिया जाता है।
Regional dialects were discouraged and French as it was spoken and written in Paris became the common language of the nation. अब बच्चों ये पॉइंट थोड़ा सा अलग है, मतलब ये बोल रहे हैं कि जो रीजनल डायलेक्ट्स हैं, जो अलग-अलग भाषाएं एग्जिस्ट करती थी फ्रेंच नेशन के अंदर, उनको डिस्करेज किया गया, उनको अपनाया नहीं गया, उनके यूज को भी एनकरेज नहीं करते थे, बढ़ाते चढ़ाकर बोलते नहीं थे, मना करते थे कि ये सब मत इस्तेमाल करो और सिर्फ एक ही भाषा फ्रेंच भाषा का इस्तेमाल करो। उनको लगा कि एक सिंगल लैंग्वेज अगर सारे लोगों की होगी तो शायद उससे यूनिटी जो है और ज्यादा बढ़ जाएगी फ्रेंच नेशन की। अपनी अपनी सोच है, हम अपने देश के अंदर ऐसा नहीं करते हैं। हम मानते हैं कि डाइवर्सिटी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी है ना, वो वाली चीज में हम विश्वास रखते हैं, ये कहते नहीं unity in a single language. Alright, चलो ओके। नाउ बच्चों आप सभी को पता है that in ninth class we started a chapter called the French Revolution. और फ्रेंच रेवोल्यूशन चैप्टर के अंदर अगर आप लोगों को याद हो बच्चों, तो इस चैप्टर में हमने पढ़ा था कि फ्रेंच नेशन के अंदर कैसे पहले लुई 16 जो मोनार्क थे उनका रूल था, उसके बाद जो है कॉन्स्टिट्यूशन आ जाती है तो नेशनल असेंबली का रूल होता है। नेशनल असेंबली के हटने के बाद हमारी रिपब्लिक यानी कि जैकोबिन क्लब का रूल होता है। जैकोबिन क्लब के हटने के बाद हमारी डायरेक्टरी आती है जो 5 मेंबर एग्जीक्यूटिव बॉडी होती थी, और उसके हटने के बाद एक military dictator Napoleon Bonaparte French territory को कैप्चर कर लेते हैं, तो उन्हीं की बात करते हैं। अ, तो एक मोनार्की पे हम बोल सकते हैं कि रिटर्न देखने को मिला है Napoleon Bonaparte की एंट्री के साथ। उन्होंने डेमोक्रेसी, जितनी बची कुची डेमोक्रेसी फ्रांस के अंदर थी उसका भी खात्मा कर दिया, ठीक है। लेकिन बच्चों एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड में ऐसी बहुत सी चीजें हैं, ऐसी बहुत सी खूबियां हैं जो कि हम नेपोलियन जी को मतलब सलाम बोल सकते हैं कि वेरी नाइस नेपोलियन जी, आपने बहुत अच्छा करा है। तो रेवोल्यूशनरी कुछ चीजें वो लेकर आए थे एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड के अंदर, ताकि उन्होंने और ज्यादा जो सिस्टम है पूरा का पूरा जो फ्रांस के अंदर एग्जिस्ट कर रहा था उसको और ज्यादा प्रभावी बना सके और ज्यादा एफिशिएंट बना सके। और इन्हीं बच्चों, इन्हीं हम बोल सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स को बोला जाता है द Napoleonic कोड और द सिविल कोड, ठीक है। So we are talking about the Napoleonic code, it was also known as the civil code of 1804। अब दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस चैप्टर के अंदर फॉर्मुलेट होता है वो यही वाला है, ठीक है बच्चों, याद रखिएगा, सिविल कोड या फिर Napoleonic code, it could be asked either way, मतलब Napoleonic कोड का पूछ लेंगे या फिर सिविल कोड का पूछ लेंगे 1804 का। चलो ऑलराइट, हम्म, it did away with all the privileges that were based on birth. तो बर्थ पर बच्चों यानी कि जन्म पर जितनी भी प्रिविलेजेस थी, जितनी भी हम बोल सकते हैं कि विशेष अधिकार लोगों को मिले हुए थे उनको हटा दिया गया। Established the equality before the law, और कानून के आगे समानता को एस्टैब्लिश किया जाता है। Secured the right to property. Right to property का मतलब है बच्चों कि प्रॉपर्टी ओन करने के अधिकार को भी सिक्योर किया जाता है। And this code was exported to the regions under the French control. तो बच्चों जितने भी, जैसे अगर कोई इंसान एक अमीर खानदान में पैदा हुआ है तो पैदा होने के साथ ही उसके पास एक प्रिविलेज है ना कि I have money, विशेष अधिकार ही तो है। आगे चलकर अगर कोई एक बच्चा जो है किसी पॉलिटिकल फैमिली में पैदा हुआ है तो कल को उसके पास एक प्रिविलेज है कि उसको इतना स्ट्रगल नहीं करना होगा, उसको इजीली कोई भी पॉलिटिकल पोजीशन मिल जाएगी because उसके फैमिली के पास है। तो these are the privileges on birth, and in privileges की वजह से बच्चों सोसाइटी जो है हमेशा एक इनइक्वालिटी में रहती थी, एक असमानता की कंडीशन में रहती थी। तो इस प्रिविलेज को ही हटा दिया गया सिविल कोड द्वारा। कानून के आगे सब लोग बराबर रहेंगे ये भी बोला गया, और उसी के साथ साथ राइट टू प्राइवेट प्रॉपर्टी, अगर किसी भी व्यक्ति को कोई भी प्रॉपर्टी लेनी है तो वो ले सकता है, वो वाली चीज थी राइट टू प्रॉपर्टी। ओके, अब इस कोड को बच्चों एक्सपोर्टेड, एक्सपोर्टेड का मतलब है कि नेपोलियन ने सिर्फ फ्रांस ही नहीं, फ्रांस के आजू बाजू के जो इलाके थे वो वहां पर भी कब्जा करना उन्होंने शुरू कर दिया था। तो जिन जिन रीजन्स में नेपोलियन का कंट्रोल था या जो जो रीजन्स नेपोलियन के कंट्रोल के तहत थी वहां पर भी इस सिविल कोड को पहुंचा दिया गया। अब देखिए डच रिपब्लिक, स्विट्जरलैंड और इटली और जर्मनी के अंदर क्या हुआ, इट सिंप्लीफाइड एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स। तो एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो भी पहले डिविजन्स हो रखे थे, विभाजन हो रखे थे, उनको सिंपल कर दिया गया। पहले बच्चों बहुत ज्यादा डिविजन्स होते थे, जैसे सपोज एक टेरिटरी है तो उसके अंदर इधर से इधर अलग मैनेजमेंट हो रही है, इधर से इधर अगर आप जाओगे या इधर से इधर अगर आप जाओगे तो आपको यहाँ पर टैक्सेस देने पड़ेंगे, यहाँ पर टैक्सेस देने पड़ेंगे, ऐसे करके डिविजन्स हो रखे थे एक ही टेरिटरी के अंदर, जिसकी वजह से काम जो है एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत मुश्किल हो जाता था। फ्यूडल सिस्टम को अबॉलिश कर दिया। अब what was the feudal system? Everyone asks कि मैम फ्यूडल सिस्टम क्या है? अब ध्यान से समझो, चैप्टर में बहुत बारी फ्यूडल सिस्टम की बात की जाएगी। मैं आपको बताती हूँ, बहुत ही सिंपल सी चीज है बच्चों। अब जैसे एक लैंड लॉर्ड है या फिर एक फ्यूडल लॉर्ड हम बोल सकते हैं। फ्यूडल लॉर्ड कौन होते थे? जिनके पास बहुत ज्यादा जमीनें होती थी, ठीक है, बड़ी बड़ी जमीनें होती थी। अब ये फ्यूडल लॉर्ड का लैंड है, इस लैंड पर बच्चों एक लेबरर आके काम करता था, ठीक है, जो भी लेबरर्स आके काम करते थे, तो इन लेबरर्स को एक तरीके से एहसान मिला है। किसका एहसान मिला है? फ्यूडल लॉर्ड का। तो उसी एहसान की वजह से बच्चों इन लेबरर्स से टैक्स लिया जाता था।
पे कर देते थे उन लेबरर्स को, लेकिन टैक्स भी लिया जाता था उनसे, ठीक है। Now this was very simple. Feudal lords के फील्ड्स होते थे, उन फील्ड्स पर लेबरर्स आके काम करते थे, उन लेबरर्स से टैक्स लिया जाता था। This was the feudal system which existed. काफी एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम होता था बच्चों एक गरीब आदमी के लिए। हाँ, ओके, ठीक है, चलिए। Freed the peasants from serfdom and manorial dues. बच्चों इसी के साथ साथ मेनोरियल ड्यूज, जो ये मेनर होते थे, बड़े बड़े घर वाले लोग, इनके भी जो ड्यूज होते थे उनको भी हटा दिया गया। सर्फडम, सर्फडम का मतलब है the condition of being a labour. तो जो भी ये लोग, जो लेबरर्स आके काम करते थे, उनको सर्फ्स बुलाया जाता था, and that condition in which they lived that was known as serfdom, कि वो एक लेबर बन के रह रहे हैं, है ना, उनको एक्सप्लॉइटेशन झेलनी पड़ रही है। That condition was known as serfdom. और सर्फडम और मेनोरियल ड्यूज से हटा दिया गया इन लोगों को। तो इक्वालिटी लेकर आए हैं। टाउन्स के अंदर, शहरों के अंदर गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस, जो ट्रेड पर रिस्ट्रिक्शंस रखी होती थी, व्यापार पर जो पाबंदियां लगी होती थी, उनको हटा दिया गया। उसी के साथ ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन सिस्टम को इंप्रूव कर दिया गया। Peasants, artisans, workers, new businessmen enjoyed a new found freedom. बच्चों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारे जो पुअर पेजेंट्री है, ठीक है, जो गरीब पेजेंट्स हैं, जो किसान हैं, या फिर उसी के साथ साथ जो हमारे आर्टिसंस हैं, जो वर्कर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, ट्रेडर्स हैं, उन सभी को यहाँ पे बहुत ज्यादा खुशी हो रही थी नेपोलियन के मेजर से। Everyone was happy. Although Napoleon एक तानाशाह थे, एक मिलिट्री डिक्टेटर थे, लेकिन फिर भी लोगों को काफी खुशी हो रही थी because they enjoyed this kind of freedom. इसी के साथ साथ एरियाज जहां कॉन्कर करा है, जहां कब्जा करा है, वहां पर reaction of the local populations to the French rule were mixed, mixed reaction. अब बच्चों हमने फ्रांस में तो कब्जा करा ही, उसके साथ साथ आजू बाजू के जो जो इलाके थे आपने वहां पर भी अपना रूल एस्टैब्लिश करना शुरू कर दिया, ठीक है। और जहां जहां नेपोलियन जाते थे वहां पर थोड़ा सा जो रिएक्शन होता था लोगों का वो मिक्स था, कुछ लोग खुश थे, कुछ लोग ना खुश थे। देखिए इनिशियली शुरुआती दौर में बहुत सी जगहों में जैसे कि हॉलैंड, स्विट्जरलैंड और कुछ सिटीज में जैसे कि ब्रुसेल्स, मेन्स, मिलान, वॉर्सो, यहाँ पर French armies were welcomed as harbingers of liberty. बच्चों हार ब्रिंगर का मतलब ये नहीं है कि वो हार ब्रिंग करके ला रहे थे, हार चढ़ाने के लिए ला रहे थे लोगों को। हार ब्रिंगर्स का मतलब है कि वो लिबर्टी को लेकर आने वाले थे। मतलब सपोज अगर मैं हॉलैंड में रहती हूँ, ठीक है, और मैं देख रही हूँ कि फ्रेंच आर्मी आ रही है, तो मेरे को ऐसा लगता था कि यार फ्रांस ने तो आजादी हासिल कर ली है और फ्रेंच आर्मी भी शायद हमारी जगह पर इसलिए आई है ताकि वो हमको आजाद करवाना चाहती है, पर उनको ये नहीं पता था कि ये तो हम पे ही कब्जा करने आए हैं।
Initial enthusiasm soon turned into hostility. बच्चों लोग ना परेशान होने लग गए, लोगों को एक हॉस्टाइल फील होने लग गया कि हमको दबाया जा रहा है, सप्रेस किया जा रहा है, हमारे साथ सही नहीं किया जा रहा। इंक्रीज टैक्सेशन, टैक्सेस बढ़ गए थे, सेंसरशिप होने लगी थी कि आप राजा महाराजा के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकते हो, मतलब रूलर के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकते हो। Forced conscription into the French armies, बेफालतू में जबरन तरीके से इनको फ्रेंच आर्मीज में भर्ती कराया जा रहा था। अब देखो फ्रांस हमारा देश है तो, तो हम आर्मी में चले जाएंगे, तो भी जबरदस्ती नहीं कर सकते आप, है ना। और दूसरे देश में जाके आपको फ्रेंच नेशन की आर्मी में डाला जा रहा है, तो ये तो बहुत ही ज्यादती हो गई, तो वाली चीज हो रही थी। All seemed to outweigh the advantages of the administrative changes. तो बच्चों ऐसा होता है ना कि जैसे कभी क्या होता है लाइफ में कोई इंसान आपके साथ बहुत अच्छा करता है, बहुत अच्छा करता है, बहुत अच्छा करता है, है ना, और उसके बाद वो कोई एक ऐसी चीज कर देता है जिसकी वजह से वो सारा अच्छे अच्छे पर पानी फिर जाता है। वही वाली चीज नेपोलियन के साथ हुई। नेपोलियन ने एडमिनिस्ट्रेटिव सेंस में तो बहुत सारे ऐसे वो रिफॉर्म्स लेकर आए जिससे लोग काफी खुश थे, लेकिन उसके बाद he did something so wrong. ये सब चीजें करके, टैक्सेस बढ़ाकर, लोगों को बेफालतू में आर्मीज में भर्ती कर कर, सेंसरशिप लगाकर, कि लोगों को हेट्रेड एक पैदा हो गई नेपोलियन के लिए, ठीक है। इसकी वजह से जितने भी एडवांटेजेस उन्होंने फेस करी थी, किए कराए पर पानी फिर गया और बच्चों यहाँ पर लोग जो हैं नेपोलियन को एक तरीके से हेट करने लग गए। Alright, so if you move ahead, यहाँ पर हम लोग नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि नेपोलियन को हरा दिया था बैटल ऑफ वाटरलू में। और बच्चों इस बैटल ऑफ वाटरलू में हराने का हम बोल सकते हैं कि एक तरीके से किसने हराया, तो there were four nations, Austria, Prussia, Russia and Britain. So इन चारों ही देशों ने सफाया कर दिया, किसका, नेपोलियन जी का। Okay, alright, let us move ahead. तो अब हम लोग बच्चों एक तरीके से अब एक नए टॉपिक पर मूव ऑन करने वाले हैं, and that new topic is the making of nationalism in Europe. तो बच्चों नेशनलिज्म अब मैम कोई रोटी थोड़ी ना है जो बनानी पड़ती है, लेकिन बच्चों हाँ ऐसा है, नेशनलिज्म इज आल्सो समथिंग जिसको आपको क्रिएट करना पड़ता है, बनाना पड़ता है, ठीक है। सो नेशनलिज्म कैसे यूरोप में बना, मेकिंग ऑफ नेशनलिज्म की हम लोग बात करेंगे, सोसाइटी के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग रह रहे थे उनकी भी बात करेंगे, और चलते हैं आगे, ठीक है। चलो हाँ, तो यहाँ पर देखिए mid eighteen century Europe, no nation states as we know them today. तो बच्चों आज आपको क्लियरली पता है कि भाई ये वाली जगह ना मैप में ये इटली है, ये वाली जगह जर्मनी है, ये फ्रांस है, ये बेल्जियम है। पर बच्चों उस टाइम पर आपको नहीं पता था।
मिड एटीन सेंचुरी की बात है, यूरोप के अंदर कोई भी नेशन स्टेट एग्जिस्ट ही नहीं करता था, यानी कि एक ऐसी जगह जिस कंट्री की क्लियरली डिफाइंड बाउंड्रीज हो, ऐसे नहीं था। तो उस टाइम पे क्या होते थे, डचीज, कैंटन्स, ये सब चीजें क्या थी बच्चों, एम्पायर्स थे। एक राजा है, वो कह रहे हैं कि हमने इस, ये पूरी जो जगह है ये हमारी है, साइड में कैप्चर कर लेते, इधर कैप्चर कर लेते थे, फिर कहते थे अब अपनी जगह इंक्रीज हो गई, तो कुछ भी क्लियरली डिफाइंड नहीं था, ठीक है। अब देखिए होता क्या है, सबसे पहले इस सोसाइटी के अंदर बात करेंगे हम रह रही अरिस्टोक्रेसी के बारे में, यानी कि बच्चों वो लोग जिनके पास एक जन्म सिद्ध अधिकार है। कौन सा जन्म सिद्ध अधिकार है? अमीर होने का अधिकार, ठीक है। So these were the people who had their privileges by birth, यानी कि Ananya Panday once again, sorry not sorry, ठीक है। सो यहाँ पर we are actually talking about the aristocracy. बच्चों अरिस्टोक्रेसी एक तरीके से वो क्लास होती है या फिर समाज का वो सेक्शन होता है जिसके पास बाय बर्थ प्रिविलेजेस थी, यानी कि जो क्लास रूलर क्लास को बिलोंग करती थी। तो राजा है, उनका भतीजा है, उनकी भांजी है, उनकी मामी है, चाची है, दादा है, ऑल ऑफ दैट। तो वो जो पूरा खानदान है नोबिलिटी का, रूलिंग क्लास का, all of that comprised of the aristocracy. ऐसे कुछ थे ये लोग, काफी elite. Okay, now socially and politically the dominant class on the continent. Socially and politically यानी कि सामाजिक तौर पर और राजनीतिक तौर पर इस पूरे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में सबसे ज्यादा डोमिनेंट क्लास। मतलब बच्चों अगर आप पॉपुलेशन की बात करो, पॉपुलेशन के अंदर इनका जो शेयर था, share of aristocracy that was quite less, काफी कम था, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें इनके डोमिनेंस की, तो नंबर्स में कम है, लेकिन क्योंकि इनके पास पैसा है और पैसे के साथ पावर भी है, इस वजह से कि पूरे कॉन्टिनेंट पर अपना प्रभुत्व जमा कर बैठे हैं, पूरे कॉन्टिनेंट को डोमिनेट करके इन्होंने रखा है। Members of this class were united, but they were united by a common way of life that cut across regional divisions. बच्चों उसी के साथ साथ जैसे आप देखते हो ना, जैसे जो फिल्म स्टार्स के बच्चे होते हैं वो बचपन से एक ही अमीरों वाले स्कूल में जाते हैं, बाद में उनको फॉरेन पढ़ने के लिए भेज दिया जाता है, वो सारे आपस में बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उनकी लाइफ जो है, जो उनके जीने का तरीका है, दैट इज कॉमन। वो लोग ऐसा थोड़ी होगा कि बच्चों उन, अ, अमीर कोई इंसान होगा वो अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में डाल देगा, नहीं करेंगे, क्योंकि पैसा है ना उनके पास, they can afford such a lifestyle. तो वो जो उस लाइफस्टाइल वाले लोग हैं, यानी कि यहाँ पर भी बात करी जा रही है कि जो भी लोग थे जो अरिस्टोक्रेसी को बिलोंग करते थे वो सब एकजुट थे, यूनाइटेड थे, क्योंकि उनके जीने का तरीका काफी कॉमन था। यानी कि स्कूल्स जिनमें वो जाते थे, बाकी आगे पढ़ने के लिए जैसे वो जाते थे, जैसे वो तैयार होते थे, जैसे वो बात करते थे, it was quite similar. They owned estates in the countryside and also town houses. तो शहरों में इनके बड़े-बड़े घर थे, उस, उसी के साथ साथ कंट्री साइड के अंदर यानी कि गाँव में बच्चों इनके बड़ी बड़ी जमीनें भी हुआ करती थी। They spoke French. अब जैसे इंडिया के एलीट क्या बोलते हैं, I only speak English, I don't understand, थोड़ी थोड़ी इंग्लिश मुझे आती है। वैसे ही उसी सेम तरीके से बच्चों ये जो अरिस्टोक्रेसी थी ये ना, ये इंग्लिश में ही बात नहीं करते, ये कहते हैं हम तो फ्रेंच में बात करते हैं। सिल्वुप्ले क्या होता है वो, हाँ जो भी होता है, बॉन्जोर मदाम, ठीक है। मेरे को बच्चों इतनी फ्रेंच नहीं आती है, बट हाँ with that accent and all they used to consider French a very elite language. और यूरोप के अंदर जो भी एलीट क्लास थी वो फ्रेंच में ही बात करेगी, याद रखिएगा इस चीज का। और, uh, उसी के साथ हम लोग देखते हैं their families were often connected by the ties of marriage. वो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चों ये जो अमीर लोग होंगे ये ऐसा तो बोलेंगे नहीं कि आओ किसी माली या किसी किसान से तुम्हारी शादी करा देते हैं अपनी बेटी को। So they used to marry, अपने अमीर बच्चों को दूसरे के अमीर बच्चों से शादी करवा दिया करते थे, तो ऐसे ये और कनेक्टेड रहते थे। उसी के साथ साथ बच्चों मेजोरिटी जो पॉपुलेशन थी वो थी पेजेंट्री की। ओ इरेजर से मैम अंडरलाइन भी कर रही हैं। पेजेंट्री बच्चों, पेजेंट्री यानी कि किसानों से बनी थी maximum population. To the west, west की तरफ bulk of the land was farmed by tenants and small owners, while in the eastern and central Europe the pattern of land holding was characterized by vast estates which were cultivated by the serf. तो हम देखते हैं बच्चों वेस्ट की तरफ, वेस्ट की तरफ जो मैक्सिमम लैंड होता था उसमें फार्मिंग करते थे टेनेंट्स, किराएदार जो होते थे, ठीक है, और जिनकी छोटी छोटी जमीनें होती थी वो खुद वहाँ पे कल्टीवेशन किया करते थे। पर ईस्टर्न और सेंट्रल यूरोप के अंदर हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर बड़ी बड़ी एस्टेट्स पर कल्टीवेशन की जाती थी सर्फ्स द्वारा। बच्चों सर्फ्स वो सर्फ नहीं है, ये सर्फ एक्सेल वाला। सर्फ का मतलब मैंने अभी अभी आपको बताया, जो हमारी लैंडलेस फार्मर वाली क्लास होती थी जिनको एक लेबर के स्टेट में रखा जाता था उनको सर्फ बोलते थे, और उनकी उस कंडीशन को सर्फ डम बोला जाता था, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। ऑलराइट, चलो अभी हमारे अरिस्टोक्रेसी की बात हुई। अरिस्टोक्रेसी के साथ साथ सोसाइटी में एक नई क्लास पनपती है जो कि है New middle class. तभी बच्चों इसके आगे न्यू लिखा है क्योंकि पहले नहीं थी। अब मिडिल क्लास का मतलब समझो ना तो बहुत गरीब है जो ना तो बहुत अमीर है, कहीं बीच में है। जैसे कि मैं, जैसे कि हम सारे लोग जो मिडिल क्लास के लोग होते हैं बच्चों, जो अपने टूथपेस्ट के खत्म होने के बाद ऐसे बेलन चलाते हैं उसको टूथपेस्ट को निकालने के लिए, है ना। जो क्या करते हैं, जिस रूम में नहीं बैठ रहे होते वहाँ के लाइट और पंखे अगर आपने चला दी तो आपकी मम्मी आपको आके एक चांटा मारती है। वही मिडिल क्लास बच्चों, वही मिडिल क्लास, ठीक है। तो वही मिडिल क्लास मुझे जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर कि मिडिल क्लास और क्या क्या चीजें करती हैं, ठीक है। चलो all right, new middle class की बात कर लेते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन बच्चों ये ना जो क्लास पनपी थी यूरोप के अंदर, ये पनपी कैसे थी?
एक तरीके से जब इंडस्ट्रीज आई तो जो लोगों ने पैसा लगाया और कमा लिया उन इंडस्ट्री से, या फिर जो वर्किंग क्लास थी, जो जॉब्स वगैरह करते थे, वो सारे लोग मिडिल क्लास के लोग बन जाते हैं, पढ़े लिखे जो लोग थे, ठीक है। मतलब जो पहले तो गरीब ही थे, पर पढ़ाई लिखाई हासिल करके जिन्होंने अच्छी नौकरियां करनी शुरू कर दी और उस पढ़ाई से जिन्होंने पैसा कमाना शुरू कर दिया और जिन्होंने बिजनेस वगैरह खोल लिए। इंडस्ट्रियलाइजेशन, नए सोशल ग्रुप्स आए, एक वर्किंग क्लास पॉपुलेशन आई, मिडिल क्लासेस के अंदर इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन और जो दूसरे प्रोफेशनल्स थे जैसे डॉक्टर हो गया, लॉयर हो गया, ये सारे लोग भी आ जाते हैं। अब बच्चों इस मिडिल क्लास को ही हम लोग लिबरल का नाम देंगे। लिबरल शब्द का मतलब समझते हो? अब ना अभी तक क्या हो रहा था, सोसाइटी में जैसे चीजें चल रही थी वो चले जा रही थी कि वाओ अमेजिंग। लेकिन बच्चों अब जब लोग पढ़ना लिखना शुरू करते हैं, जब लोग एक तरीके से एजुकेशन हासिल कर लेते हैं, उसके बाद they started questioning the kind of practices that were going on around them. वो क्वेश्चन करने लगे कि हमारे आसपास ये हो क्या रहा है। इससे मेरा ये मतलब है कि वो ये क्वेश्चन करने लगते हैं बच्चों कि why is all of this happening? Are you understanding what I am saying? कि ये जो राजा रूल कर रहे हैं एक ऑटोक्रेटिक तरीके से, समझना इस चीज को, ऑटोक्रेटिक रेजीम्स हुआ करती थी उस टाइम पर। ऑटोक्रेटिक रेजीम्स का मतलब होता है बच्चों जब किंग रूल करते हैं, ठीक है, किंग रूल करते हैं या रूलर्स रूल करते हैं विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शंस, बिना किसी पाबंदी के जब कोई रूल करता है तो उसको ऑटोक्रेसी बोलते हैं और ऑटोक्रेटिक रेजीम्स बोला जाता है। Now we see a rule by the autocratic regimes, जिसकी वजह से बच्चों सोसाइटी के अंदर एक लिबरल Nationalism की फीलिंग जन्म लेती है। और लिबरल Nationalism के अंदर हम लोग देखते हैं कि लोग Nationalism की बात कर रहे हैं and they are liberals, okay. Liberals यानी कि खुली सोच वाले लोग, है ना। पहले तो ये समझ लेते हैं कि लिबरल कौन होता है, कंजर्वेटिव कौन होता है। सो we know कि, अ, जैसे क्या होता है, आप, अ, ये लोगों ने, आप लोगों ने बहुत फेस करा होगा कि आप लोग क्या करते हो, अपने घर से कहीं आपको पार्टी में जाना है, किसी के घर नाइट स्टे पे जाना है, परमिशन लेनी होती है, तो आप अपने पेरेंट्स से पूछते हो कि क्या हम चले जाएं। तो कुछ लोग तो पूछते ही नहीं है क्योंकि उन्हें पता है कि भाई साफ मना ही करेंगे लोग, जैसे मैं तो नहीं पूछती, ठीक है बच्चों। लेकिन वही बात है कि जैसे किसी के पेरेंट्स हैं जो बहुत जल्दी ऐसे मतलब अपने बच्चे को कहीं भी जाने देते हैं, ये है वो है, हम बोलते हैं they are modern, they are liberal, खुली सोच के लोग हैं। और अगर कुछ लोग हैं जो नहीं, वो बोलते हैं कि नहीं घर जो है सात बजे से पहले आ जाओ या इधर नहीं जाना है उधर नहीं जाना है, हम बोलते हैं ये तो पुरानी सोच के लोग हैं, थोड़े कंजर्वेटिव हैं। सेम वही बात है बच्चों, लिबरल्स जो हैं, लिबरल थिंकिंग वाले लोग तभी पनपते हैं जब लोग एजुकेशन हासिल करना शुरू करते हैं। They were then called as the liberals, और यही लोग Nationalism की बात करते हैं। और, अ, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि लिबरल Nationalism जो है दो सेंस में बात करेगा। देखो, for the new middle classes liberalism stood for freedom for the individual and equality of all before the law.
तो बच्चों नई मिडिल क्लास जो आई थी उसके लिए लिबरलिज्म का मतलब था इंडिविजुअल, यानी कि एक व्यक्ति की आजादी और उसी के साथ साथ इक्वालिटी बिफोर द लॉ, सारे लोग जो हैं कानून के आगे बराबर होने चाहिए और हर व्यक्ति को आजादी मिलनी चाहिए। फ्रेंच रेवोल्यूशन से ही लिबरलिज्म का मतलब था, फ्रेंच रेवोल्यूशन के खत्म होने से बच्चों लिबरल वर्ड जो है आता है। आप सभी को पता होगा कि लिबरलिज्म, इक्वालिटी और है ना लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये तीन चीजें हैं जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हमको सिखा कर गई थी। और तभी से लिबर्टी का यही मीनिंग था बच्चों की जो ऑटोक्रेटिक रिजीम्स हैं जो बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के रूल करती हैं उनका खात्मा हो। क्लेरिकल प्रिविलेजेस, यानी कि बच्चों जो चर्च को विशेष अधिकार मिल रखे थे, चर्च के जो लोग थे, पोप, ये सब लोग, ठीक है, उनको जो विशेष अधिकार मिले थे क्लर्जी को, वो भी खत्म हो। और कॉन्स्टिट्यूशन आ जाए, संविधान आ जाए, गवर्नमेंट आ जाए जो लोगों द्वारा चुनी हो, जिसके अंदर पार्लियामेंट भी होगी जो कि कानून बनाएगी। तो ये सारी ही चीजों के लिए लिबरलिज्म स्टैंड करता था। पॉलिटिकली तो ये सब पॉलिटिकली ही है बच्चों, ठीक है, अभी तक हमने इसके पॉलिटिकल सेंस की ही बात करी है। Concept of government by consent, equality before law, okay, अच्छा इसको बाद में डिस्कस करते हैं, पहले देखिए concept of government by consent. Government by consent, consent का मतलब होता है रजामंदी, तो सबकी रजामंदी से सरकार को बनना चाहिए। बच्चों पहले जो ऑटोक्रेटिक रिजीम्स होती थी वो किसी की रजामंदी से नहीं बनती थी, वो खुद से आ जाते थे रूलर्स और रूल करने लग जाते थे। पर अब बात हो रही है कि लोगों की रजामंदी से सरकार को बनाया जाए, कि लोग वोट दें और उसके बाद गवर्नमेंट फॉर्म हो। Okay, so concept of government by consent की यहाँ पे बात होती है। और उसी के साथ साथ इक्वालिटी बिफोर द लॉ का मतलब ये नहीं था यूनिवर्सल सफरेज। बच्चों इस पॉइंट को ना स्टार मार्क कर लेना और यहाँ लिख लेना एक एक्सेप्शन, ठीक है। अब ये जो चीज है ये एक्सेप्शन क्यों है, इसको मैं इरेज कर देती हूँ। ये जो चीज है ये एक्सेप्शन क्यों है बच्चों? एक्सेप्शन इस वजह से है बिकॉज लिबरल्स बहुत खुली सोच रख रहे हैं, लेकिन एक चीज में उनकी सोच थोड़ी सी नैरो माइंडेड है, and that is universal suffrage, यानी कि voting right for all the adult citizens. ये नहीं मानते थे उस चीज में, ये कहते थे वोटिंग राइट सिर्फ आदमियों के लिए होगा, ठीक है, वो वाली चीज यहाँ पे आती थी, वोटिंग राइट सबके लिए होगा, ये उस चीज में विश्वास नहीं रखते थे। They did not give voting rights to women, alright, which is a very bad thing because इनका नाम लिबरल सूट नहीं कर रहा है फिर इस बात पे। तो बच्चों यहाँ पर आई होप आप सभी को समझ आई है, यहाँ पे पॉलिटिकल सेंस में हम लोगों ने लिबरल Nationalism की बात करी है। पॉलिटिकल सेंस के अंदर equality before the law, freedom of individual, end of autocracy and clerical privileges, a constitution and representative government, government by consent, ये सारे के सारे पॉइंट्स आ जाएंगे पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग में। अब अगर हम लोग बात करते हैं लिबरल Nationalism इकोनॉमी के अंदर क्या समझ रखती है, तो बच्चों इकोनॉमिक स्फेयर में फ्रीडम ऑफ मार्केट्स, जो बेचना है बेचो, इधर से लाना है उधर से लाना है, free trade, freedom of markets, स्टेट इम्पोज्ड, जो आपकी सरकार ने कुछ पाबंदियां लगाई हैं गुड्स के मूवमेंट में, पैसे के मूवमेंट में, उन पाबंदियों को हटाया जाए ताकि फ्री ट्रेड हो सके ऑफ गुड्स, एक जगह से दूसरी जगह गुड्स के आने जाने पर कोई भी रुकावट फेस ना करनी पड़े। Alright, German speaking regions in the first half of the nineteen century. तो बच्चों हम देखते हैं जर्मन स्पीकिंग रीजन्स में first half of the nineteen century के अंदर ज़ोलवरिन को इंट्रोड्यूस किया जाता है। ज़ोलवरिन क्या है बच्चों? ज़ोलवरिन एक कस्टम्स यूनियन है। कस्टम्स यूनियन क्या होता है? यूनियन से ही आप लोग समझ जाओ कि बहुत सारे लोग यूनाइट हो रहे हैं, तो बहुत सारे जो अलग-अलग स्टेट्स हैं वो आपस में मिल रहे हैं और एक कस्टम्स यूनियन फॉर्म कर रहे हैं। Customs union in the sense कि उस पर्टिकुलर एरिया में जो भी उन स्टेट्स का कवर्ड एरिया होगा जो ज़ोलवरिन फॉर्म कर रहे हैं, वहां पर ट्रेड पर जो भी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती होंगी उन रिस्ट्रिक्शंस को हटाने की बात की जा रही है, ठीक है। सो 1834 में कस्टम्स यूनियन या ज़ोलवरिन को फॉर्म करा जाता है। इनिशिएटिव यानी कि किसने फॉर्म करने की पहल करी थी, तो वो था प्रूशिया, और मैक्सिमम जर्मन स्टेट्स ने ज्वाइन करा। इनिशिएटिव ऑफ प्रूशिया पे फॉर्म होता है। टैरिफ बैरियर्स, जो भी टैक्स बैरियर्स थे बच्चों वो हटा दिए जाते हैं इन स्टेट्स के बीच में, और जो भी करेंसीज थी, पहले 30 करेंसीज हुआ करती थी इन स्टेट्स के अंदर अलग-अलग, पर अब उनको रिड्यूस कर दिया सिंप्लीफाई करने के लिए और सिर्फ 2 करेंसीज कर दी गई ताकि ट्रेड को आसानी से बिना किसी टैक्स के इजीली किया जा सके। Okay, all right, okay. Railways का फिर एक नेटवर्क फॉर्म करने लगते हैं, रेलगाड़ी चलने लगती है छुक छुक करके, और जिसकी वजह से बच्चों मोबिलिटी बढ़ जाती है, लोग एक जगह से दूसरी जगह जा, जाने लगते हैं, आसानी होने लगती है उनको। तो ये सारी की सारी चीजें। नाउ नाउ बच्चों यहीं पर लिबरल क्लास तो आ गई, लेकिन उसी के साथ एक और क्लास मौजूद है ना सोसाइटी में, कंजर्वेटिव्स की। हम्म, हु आर दीज कंजर्वेटिव्स, जिनकी थिंकिंग पुरानी है, है ना। तो हम देखते हैं एक न्यू कंजर्वेटिज्म आफ्टर 1815। 1815 यानी कि बच्चों हमारे नेपोलियन हार गए हैं लड़ाई में, और उसके बाद जो है कंजर्वेटिज्म इमर्ज होने लग गई है। 1815 में European governments driven by a spirit of conservatism, जो भी डेमोक्रेसी और लिबर्टी और इक्वालिटी की बात करी जा रही थी ना, अभी उस सब पे पानी फिर जाएगा, क्योंकि फिर से कंजर्वेटिज्म यूरोपियन कॉन्टिनेंट में एंटर कर जाता है। कंजर्वेटिव्स मोनार्की में विश्वास रखते हैं बच्चों, वो कहते हैं राजा ही होना चाहिए जो रूल करेगा। चर्च में विश्वास रखते हैं, church powerful institution. Social hierarchy, समाज के अंदर जो एक ऊपर की क्लास है, नीचे की क्लास है, वो सारी की सारी हायरार्की एग्जिस्ट करनी चाहिए। Property and that the family should be preserved, और जो इंस्टीट्यूशन है फैमिली का, कि आपकी फैमिली है, फैमिली को रिस्पेक्ट करने की बात है, इन सब चीजों को भी प्रिजर्व करके रखना है। ऑलराइट, तो इन सब चीजों में, पुरानी पुरानी चीजों में विश्वास रखते थे।
पर बच्चों साथ ही में जो हमारे नेपोलियन जो रिफॉर्म, रिफॉर्म्स लेकर आए थे, जैसे कि एक मॉडर्न आर्मी, एक एफिशिएंट ब्यूरोक्रेसी, एक डायनेमिक इकोनॉमी, इनको लगता था कि इन सब चीजों से ना और बेहतर हो सकती है, और बेहतर हो सकता है समाज। ठीक है, फ्यूडलिज्म का अबॉलिशन, सर्फडम का अबॉलिशन, तो इन सबसे जो हमारी मोनार्की है वो स्ट्रेंथन हो सकती है कि एक अच्छी आर्मी आएगी, ब्यूरोक्रेसी आएगी, सर्फडम हटेगा, तो इन सबसे ना हमारी मोनार्की और स्ट्रांग हो जाएगी। तो एक तरीके से बच्चों कंजर्वेटिव्स ऑब्वियसली ऐसे लोग होते हैं जो समाज में बदलाव नहीं चाहते, लेकिन अगर बदलाव उनके हक में हो जिससे कि उनकी पावर्स बढ़ रही हो, तो they are interested in that. वो कह रहे हैं ठीक है ऐसा बदलाव लेकर आ जाओ जिससे कि हम लोगों की पावर और बढ़ रही हो, तो वाजी वाह। और ऑब्वियस सी बात है कि कंजर्वेटिव्स बच्चों अरिस्टोक्रेसी के ही लोग थे, जैसे मिडिल क्लास के लोग लिबरल्स थे, वैसे ही कंजर्वेटिव्स अरिस्टोक्रेसी के लोग हुआ करते थे। अब बच्चों यही कंजर्वेटिव्स मिलते हैं ट्रीटी ऑफ वियना साइन करने के लिए, hosted by Austrian chancellor Duke Metternich. बच्चों ऑस्ट्रियन चांसलर है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट है ऑस्ट्रिया के, ड्यूक मेटर्निच उस टाइम पर हुआ करते थे, एक बहुत ही बड़े कंजर्वेटिव, और इन्होंने होस्ट करी, बुलाया सबको ट्रीटी ऑफ वियना को साइन करने के लिए। ठीक है बच्चों, किस किस द्वारा साइन करी गई है ट्रीटी ऑफ वियना, याद रखिएगा, ऑस्ट्रिया, प्रूशिया, रशिया और हमारा ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन। ठीक है, कॉमा कॉमा लगा देती हूँ ताकि आप लोग समझ जाएं। तो ऑस्ट्रिया, प्रूशिया, रशिया और ग्रेट ब्रिटेन ने साइन करी हमारी ट्रीटी ऑफ वियना इन 1815। क्या हुआ था इस संधि को साइन करने के बाद? बर्बन डायनेस्टी, बच्चों अब ये कंजर्वेटिव साइन कर रहे हैं तो आप लोग समझ सकते हैं कि किस तरीके से कंजर्वेटिव्स को वापस री एस्टैब्लिश किया जाएगा। बर्बन डायनेस्टी जिसको हटा दिया गया था फ्रेंच रेवोल्यूशन के टाइम पर, उसको फिर से ये लोग पावर में लेकर आ जाते हैं। फ्रांस ने नेपोलियन के तहत जिन जिन टेरिटरीज पर कैप्चर करा था वो सारी टेरिटरीज फ्रांस से छीन ली जाती हैं और series of states were set up on the boundaries of France to prevent French expansion in future. तो अगर ये फ्रांस था तो उसके फ्रांस के आर पार ऐसे छोटे छोटे स्टेट्स बना दिए ताकि अगर फ्रांस निकल कर किसी दूसरे स्टेट पर हमला करने की कोशिश करे तो उनको पहले इन स्टेट से जाना पड़े, तब तक दूसरी जगह को पता चल जाएगा कि हाँ फ्रांस वाले आ रहे हैं हम पे हमला करने के लिए। ठीक है, तो सीरीज ऑफ स्टेट्स को बना दिया गया उनकी बाउंड्री पर। उसी के साथ साथ बच्चों मेन इंटेंशन, तो ये देखिए ट्रीटी ऑफ वियना को साइन किया जा रहा है। मेन जो उनके जज्बात थे वो ये थे कि जो भी मोनार्कीज नेपोलियन ने हटाई हैं, ओवरथ्रो करी हैं, हम उन सबको वापस लेकर आएंगे और यूरोप के अंदर फिर से कंजर्वेटिव ऑर्डर को एस्टैब्लिश करेंगे। ठीक है बच्चों, they were autocratic, that means कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी इनके रूल पर, लोग कुछ नहीं कह सकते थे इनको। ये बच्चों क्रिटिसिज्म टॉलरेट नहीं करते थे, अगर इनकी कोई आलोचना कर दे, इनके खिलाफ कोई कुछ बोल दे तो भाई ये टॉलरेट नहीं करेंगे, नहीं सहेंगे उस चीज को। इनके खिलाफ तो कोई कुछ बोल, डिसेंट भी यही होता है, कोई खिलाफ नहीं बोल सकता। Sought to curb the activities that questioned the legitimacy of autocratic governments. Most of them imposed censorship laws. So the second thing is that they sought to curb the activities. बच्चों कर्ब करने का मतलब होता है किसी चीज को दबोचना, दबाना। तो वो सारी की सारी गतिविधियां जो कि इनके रूल को क्वेश्चन करें, क्वेश्चन मार्क लगा दे, सवाल उठाएं, उन सब चीजों को ये दबा देंगे, ठीक है। और उसी के साथ इन्होंने सेंसरशिप लॉज को भी इम्पोज कर दिया कि आप कुछ भी ऐसा प्रिंट नहीं कर सकते, कुछ भी ऐसा छाप नहीं सकते, बोल नहीं सकते जो कि हमारे खिलाफ बोला जाएगा। सेंसर कर दिया हर चीज को। These were the conservatives. अब उसी के साथ बच्चों एक और लोग आ गए हैं विच आर दी रेवोल्यूशनरीज, यानी कि बच्चों वही लिबरल नेशनल नेशनल्स, हाँ वही बच्चों लिबरल्स जो एक तरीके से हार नहीं मानेंगे, जिनको ये चीज रियलाइज हो गई है कि whatever these conservatives are doing is wrong, now they will have to take a stand, they won't tolerate all of this. 1815 के बाद सीक्रेट सोसाइटीज आने लग गई यूरोपियन स्टेट्स के अंदर रेवोल्यूशनरीज को ट्रेन करने के लिए और अपने आइडियाज को फैलाने के लिए। आइडियाज बच्चों अपनी सोच को और ज्यादा लोगों में फैलाने के लिए। याद रखिएगा रेवोल्यूशनरी कोई भी एक ऐसा इंसान होता है जो कि बच्चों क्रांति लाना चाहता हो, बदलाव लाना चाहता हो। और इस टाइम पे क्या रेवोल्यूशन लाना चाहते थे? इन ऑटोक्रेटिक रिजीम्स को हटाकर डेमोक्रेटिक रिजीम्स को एस्टैब्लिश करना चाहते थे, गवर्नमेंट बाय कंसेंट को एस्टैब्लिश करना चाहते थे, ठीक है। तो ये रेवोल्यूशनरीज कह रहे थे कि हम जो मोनार्की है उसको अपोज करते हैं जो कि वियना कांग्रेस के बाद इंपोज करी गई है, एंड हम जो है आजादी के लिए लड़ेंगे, we will fight for liberty and freedom. Most of these revolutionaries saw the creation of nation states as a necessary part of the struggle of freedom. And बच्चों ये लड़ तो रहे हैं आजादी के लिए, लेकिन ये आजाद तभी होंगे जब ये नेशन स्टेट फॉर्म करेंगे। That is the reason now they start demanding a nation state and they start their revolutions. और ये उस रेवोल्यूशन के जरिए मोनार्की को हटाकर अपने आप को आजाद करके एक नेशन स्टेट को फॉर्म करना चाहते हैं। सीक्रेट सोसाइटी का सिंपली यही मतलब है कि लोगों से छुप छुपा कर काम चल रहा है, जहां डिस्कशन हो रहा है कि अब आगे कैसे बढ़ना है। गिउसेप्पे मज़ीनी बच्चों एक रेवोल्यूशनरी है, एक इटालियन रेवोल्यूशनरी। हम लोग देखते हैं कि जेनोआ में पैदा हुए थे 1807 के अंदर। ये एक सीक्रेट सोसाइटी कार्बोनरी के मेंबर बनते हैं एंड फिर ये दो और अंडरग्राउंड सीक्रेट सोसाइटीज को ढूंढते हैं। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क इस पे लगा लेना। कौन सी है वो दो underground secret societies? Young Italy in Marseilles and Young Europe in Bern. Young Italy और यंग यूरोप, याद रखना है इस चीज को।
मजीनी बच्चों ये विश्वास रखते थे कि God had intended nations to be the natural units of mankind. कभी-कभी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि हु सेड दिस, कि God had intended nations to be the natural units of mankind. So this was said by Mazzini. और बच्चों इसका ही मतलब है कि मजीनी बोल रहे हैं कि भगवान भी यही चाहते हैं कि नेशंस एक जैसे एक जैसे जो लोग हैं उनका एक नेचुरल यूनिट हो, मतलब जो एक जैसे लोग हैं वो एक देश का हिस्सा हो, देश में रहें, ठीक है, वो ऐसे बट के ना रहें, डिवाइडेड ना रहें एक दूसरे से। और इसी वजह से वो बोलते हैं कि इटली जो है अभी एक पैचवर्क में बटा हुआ है, छोटे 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 उसके टुकड़े हो रखे हैं। बट भगवान की तो यही इच्छा है ना कि जो एक जैसे लोग हों वो एक देश में रहें, तो हमको उस पैचवर्क को हटा के इटली को भी एक देश बनाना होगा। मेटर्निच जो थे बच्चों, जिन्होंने ट्रीटी ऑफ वियना होस्ट करी थी, ऑस्ट्रियन चांसलर कंजर्वेटिव, उन्होंने मजीनी जो कि एक रेवोल्यूशनरी है उनको डिस्क्राइब करा है as the most dangerous enemy of our social order. तो ऑब्वियसली बात है कंजर्वेटिव और रेवोल्यूशनरी की तो झड़प होगी, लड़ाई होगी। तो मेटर्निच इसी वजह से मजीनी को डिस्क्राइब करते थे as the most dangerous enemy, ये ना सबसे खतरनाक दुश्मन है हमारे सोशल ऑर्डर के, हमारा जो सामाजिक ऑर्डर बन रखा है जिसमें कोई ऊपर है कोई नीचे है, हम उसको मेंटेन करना चाहते हैं मोनार्की के थ्रू, बट ये मजीनी होने नहीं दे रहा है इस चीज को, इसको दिक्कत हो रही है, तो ये हमारा मोस्ट डेंजरस एनिमी है, ठीक है। ऑलराइट, तो इसी के साथ बच्चों हमारी आज की क्लास होती है समाप्त, जहां पर हम लोगों ने सारे के सारे वो टॉपिक्स पढ़ लिए हैं जो कि हमको पढ़ने थे। और अब हम नेक्स्ट क्लास में इसी चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे, बहुत सारे टॉपिक्स को कंटिन्यू करके पढ़ भी लेंगे, तो आप लोग नोट्स बनाएंगे तब तक। I will see you next time, तब तक के लिए take care and bye bye, see you all.